फिर से आगे आ है कोरोना, घर पर रहने में ही है सब की भलाई अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना बिग ब्लिस लेकर आएगा, दस मिनट में आपके घर पर दवाई बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान यहीं सब्सक्राइब बात करें अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल में हमने बीते ट्रेडिंग सेशन में अच्छी तेजी आते वे देखी है आज भी देखने हैं वो तेजी कायम है, 3303 पे क्लोज हुआ था लेकिन आज एक फिस्दी की मुनाफ़ा वसूली भी आई है ऐसे में आपो क्या लगता है, मुनाफ़ा वसूली यहां से बढ़ जाएगी या फिर जो कीमत है यहां से बिनौला खल की वो आगे बढ़ेगी अगर वाव बढ़ेगी और इसका कैस्टिरिंग एफट हमें मार्स पर 4,000 तक का लेवल दिखा देगा बड़ एलक्शन पे चलते बजट पे चलते हमने देखा कि यह जो दूद के बाव बढ़े वो एक मार्स के बढ़े हैं तो तो लेवाली अभी हम भो सकते हैं कि दिमान भेजरे इंप्रोफ होगी और इसी चलते हमने देखा कि हमने रहिंग बढ़ेगा जिकी नीजाती नीचे नी जाएगा चौथी सो पर नीजाएगा और पाजर आज भी उती रहिंग में टेट करा है कि द्यामत में पंदा आफ्रेल मैक्सिमम मुझे लग रहे है कि एक अप्साइड का पेढ़ रहेगा मतलब करीबंद पंदा इस दिन बाखी है इस पंदा दिन में जो तीजी दिखाएगा में बी अतीसो दिखाएगा जो चार दिखाएगा यह दिखेगा जो बद पंदा के सब्सक्राइगा मैं मंदी का अभी भी नहीं बोड़ रहा हूं मैं तीजी की बात करो इक तरफ आप देखिए क्रूर की तेजी की वजह से कॉटन में जबर रहे हैं वहीं और इसे सेक्टर में जी कंटीजी बनीगी है दूर से पाहँ बढ़ चुके एकॉनमिक डोमिस्टिक मार्टिक की उफानप है काली में जो फिजिकल प्रेजर में है वह यह जब लेना नहीं है जसकि मुझे लगता है कि सौर्पे की तेजी बढ़ दिखा दे इन इसे हाजी में भी बाहिं जा गया तो मुझे लगता है कि तीन दिन की चार दिन की तेजी के बाद आग मार्टिक अगर 32-40 की रिएंग में बिल्कुल लेखे चलो एक बाद 3340 का लेवल तो में दीजिए आप देखेंगे 200 आइसो रुखे है आपको दो दिन के अदर ही तीजी लिखा देगा तो वह रहो पाटन की डॉलिक में बने रहिए तीजी का रूख है पाटन में भी तीजी का और मुझा देखे हैंगे में